लोकसभा चुनाव के पांच चरण पूरे हो चुके हैं और इन सभी चरणों के चुनावी घटनाक्रमों ने कई बार सियासी गणित बदला है। बीजेपी शुरू से 400 पार का नारा लगा रही थी और पांच चरणों के बाद इंडिया गठबंधन का दावा है कि बीजेपी बहुमत का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाएगी। चर्चा तो यह भी है कि बीजेपी एनडीए के सहयोग से सरकार बना लेगी। पांच चरणों में चार सौ उनतीस सीटों पर मतदान संपन्न हो चुका है। अब दो चरण बाकी हैं, जब बाकी बची 114 सीटों पर 25 मई और 1 जून को वोटिंग होनी है। 4 जून को चुनाव परिणाम आ जाएंगे। वोटिंग परसेंटेज के ट्रेंड को लेकर इस बार कई बातें कही जा रही है और जीत हार का परसेप्शन भी वोटिंग परसेंटेज के आधार पर ही तय किया जा रहा है। चुनाव आयोग की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पांचवें चरण में बासठ दशमलव उन्नीस फीसदी वोटिंग हुई है, जो 2019 की तुलना में एक दशमलव सत्तानवे फीसदी कम है। बिहार में पचपन दशमलव पिचासी फीसदी वोटिंग हुई है, जबकि जम्मू कश्मीर में उनसठ दशमलव एक फीसदी वोटिंग हुई है। पिछले चुनाव के मुकाबले यहाँ चौबीस फीसदी उछाल आया है। 2019 में चौंतीस दशमलव तीन फीसदी वोटिंग हुई थी। कहीं ना कहीं घाटी इस बार कुछ संकेत दे रही है। यहाँ बदलाव की एक बयार नजर आ रही है। अब यह बयार 370 हटने के बाद मोदी की नई स्कीम्स को लेकर है या आतंकवाद के दंश झेल रही जम्मू कश्मीर को वोट की ताकत पर भरोसा हुआ है, आत्मबोध हुआ है, ये अभी देखना बाकी है। उधर पश्चिम बंगाल की वोटिंग ने इस बार भी अपने पिछले ट्रेंड के करीब अठहत्तर दशमलव पैंतालीस फीसदी वोटिंग की है। 2019 में यहाँ अस्सी दशमलव तेरह फीसदी वोटिंग परसेंट रहा था। यहाँ करीब करीब सभी चरणों में मतदान अच्छा हुआ है। माना जा रहा है कि इस बार इंडिया गठबंधन को लेकर यहाँ उत्साह है। हालांकि सीटों को लेकर टीएमसी ने यहाँ कोई भी बंटवारा किसी तरह का नहीं किया किसी भी पार्टी के साथ, लेकिन अब बीच चुनाव के बाद ममता बनर्जी ने INDI alliance को समर्थन देने का दावा कर दिया है। यूपी में वोटिंग अट्ठावन दशमलव दो फीसदी रही है, जबकि महाराष्ट्र में मतदान छप्पन दशमलव नवासी फीसदी रहा है। हालांकि महाराष्ट्र में चुनाव आयोग को लेकर भी कई सवाल खड़े हुए थे, आरोप लगे थे कि लंबी कतारें लगी रही मतदाताओं की और उन्हें वोटिंग राइट से वंचित कर दिया। इसी तरह बिहार में छप्पन दशमलव छिहत्तर फीसदी वोटिंग रही है। उड़ीसा में भी वोटिंग अच्छी रही है, तिहत्तर दशमलव पचास फीसदी वोटिंग हुई है। यहाँ झारखंड में तिरसठ दशमलव इक्कीस फीसदी वोटिंग हुई है। लद्दाख में इकहत्तर पॉइंट बयासी फीसदी वोटिंग हुई है। यूपी में माना जा रहा है कि बीजेपी की मौजूदा सीटों में इंडिया गठबंधन सेंधमारी कर सकता है, यानी कुछ सीटों का नुकसान बीजेपी को हो सकता है। सियासी पंडितों की अगर माने तो इस बार के चुनाव पिछले दो चुनावों से बिल्कुल हटकर है।
इस बार के चुनाव में किसी तरह की कोई लहर नज़र नहीं आ रही है। बताया जा रहा है कि राष्ट्रवाद को छोड़कर वोटर्स फिर से महंगाई और बेरोजगारी के साथ ही लोकल मुद्दों पर वोट डालने पहुंचे हैं, जबकि बीजेपी ने इस बार चुनाव को भी pmmodi के कंधे पर लड़ने के प्रयास किया है। हालांकि चुनाव से पहले तो बीजेपी के 400 पार के नारे से विपक्ष के साथ ही आम आदमी के जहन तक में एक ज़बरदस्त परसेप्शन तैयार हो चुका था, लेकिन शुरुआती दो चरणों में ही इंडिया alliance ने चुनाव पर अपनी पकड़ बना ली। हालांकि लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया alliance के नेता की घोषणा और सीटों के बंटवारे के झगड़े को लेकर काफ़ी चर्चाएं हुई थी, काफ़ी थूथू हुई थी और बीजेपी ने इसके मज़े भी लिए थे। बीजेपी के लिए फाइट आसान लग रही थी तब, लेकिन चुनाव शुरू होते ही इंडिया alliance ने बेहतर परफॉर्मेंस दिखाई। 10 साल से देश में बीजेपी का शासन है और यूपीए जो अब इंडिया alliance में बदल चुका है, वह 10 साल की दूरी कम करना चाहता है। बीजेपी हैट्रिक लगाना चाहती है। पांच चरणों में जिस तरह से माहौल बदा है, बदला है, एकाएक विपक्षी गठबंधन में एकजुटता देखने को मिली है। राहुल और अखिलेश की जोड़ी के साथ ही दिल्ली में केजरीवाल की वापसी हुई और केजरीवाल ने सारे सियासी समीकरण बदल दिए। अब इंडिया alliance का दावा है कि 400 का पार का दावा करने वाली बीजेपी इस बार बहुमत से दूर रहेगी। उधर माहौल को बीजेपी नेताओं ने भी भांप लिया है। खुद अमित शाह समेत कई बीजेपी नेता मान रहे हैं कि बीजेपी को राजस्थान समेत कुछ राज्यों में सीटों का नुकसान हो सकता है। वहीं बीजेपी नेताओं का कहना है कि जिन सीटों पर पिछले बार जीत का अंतर ज़्यादा था वह कम हो सकता है, लेकिन उनका दावा है कि सरकार बीजेपी की ही बनेगी। दूसरी ओर विपक्षी इंडिया alliance ने बेरोजगारी, अग्निवीर योजना, महंगाई और तमाम लोकल मुद्दों पर अपनी पकड़ बनाई है। अब इंडिया alliance सत्ता में आए या ना आए, लेकिन यह तो तय है कि मजबूत विपक्ष के तौर पर खुद को संसद में ले जाने की तैयारी इंडिया alliance कर चुका है। वोटिंग परसेंटेज ने इस बार काफ़ी चौंकाया है। कई राज्यों की वोटिंग में लगातार गिरावट आई है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ओडिशा जैसे राज्यों में 2019 के मुकाबले वोटिंग परसेंटेज बढ़ी भी है। मतदाता के माइंडसेट का लेकिन पता नहीं चल पा रहा है, लेकिन यह तय है कि 8 राज्यों में इस हुए इस मतदान के बाद तस्वीर अब साफ होने लगी है कि इन 5 चरणों में मतदाताओं ने कहीं ना कहीं ताबूत में कील गाड़ दी है। जनादेश का करीब करीब फैसला मतपेटियों में बंद हो चुका है। हालांकि अभी 2 चरण बाकी है, उसके बाद 4 जून को परिणाम आ जाएंगे। देश के मतदाता के साथ ही पूरी दुनिया की नज़र भारत के इन चुनावों पर है।
सभी की जिज्ञासा भी है कि 4 जून के रिजल्ट के साथ ही या तो कई चेहरों की बातों की और दावों की प्रासंगिकता ही खत्म हो जाएगी या फिर नई संभावनाओं का उदय होगा, या तो मुद्दे एक बार फिर से गौण हो जाएंगे और pmmodi की लोकप्रियता, विदेश नीति, हिंदूवादी कार्यशैली का एक बार फिर से डंका बजेगा, या फिर हो सकता है राहुल गांधी, अखिलेश यादव जैसे नए दोस्तों की बॉन्डिंग, उनका ज़मीनी इनपुट सभी को चौंकाए। दिल्ली में केजरीवाल की मुफ्त और राहत वाली योजनाएं कुछ काम कर जाए। इस बार मुस्लिम वोटर्स भी निर्णायक भूमिका में अपने मतदान का प्रयोग करते दिखे हैं। हालांकि यूपी में बीजेपी को मुस्लिम महिला मतदाताओं से बड़ी उम्मीद है। गत दो सालों में बीजेपी ने एससी एसटी वोटर्स को भी काफ़ी हद तक साध लिया था। राजस्थान ही देख लें, राजस्थान के विधानसभा चुनाव में भी एक मैसेज देने के लिहाज से प्रेमचंद बैरवा को डिप्टी सीएम बनाया गया और एसटी के दिग्गज नेता किरोड़ीलाल मीणा को पहले राज्यसभा सांसद और फिर बाद में कृषि मंत्री बनाया गया। बड़ी जिम्मेदारी भी उन्हें लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में सौंपी गई। लेकिन बीच चुनाव में इंडिया alliance ने एससी, एसटी और बल्कि ओबीसी तक का तक पर दाव खेल लिया। बीजेपी के नेताओं के संविधान को ख़त्म करने वाले बयान और आरक्षण खत्म करने वाले बयानों को जमकर चुनावों में भुनाया गया। हालांकि संविधान वाले बयान की गलती पर बीजेपी बैकफुट पर आई और आरक्षण पर मोदी के बयान को फेक भी साबित किया, लेकिन तब तक तीर निकल चुका था क्योंकि बीजेपी ने शुरुआत में इसको हल्के में ले लिया था। बीजेपी संभली, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। कुछ सीटों पर बीजेपी को इसका नुकसान हुआ है, ऐसा माना जा रहा है। राहुल गांधी और congress अब उत्साहित है। इंडिया गठबंधन भी पूरी तरह उत्साहित है। गठबंधन से दूरी बनाने वाली ममता बनर्जी भी अब साथ देने की बात कह रही है। दस साल बाद यूपीए गठबंधन अब इंडिया गठबंधन बनकर उभरा है। दस साल के मोदी कार्यकाल को एंटी इनकम्बेंसी के तौर पर भी देखा जा रहा है और इंडिया गठबंधन के नेताओं को विश्वास है कि सत्ता में इस बार जरूर आएंगे। देश का चुनावी मिजाज इस बार बिल्कुल जुदा है। चुनावों के बीच बड़े-बड़े घटनाक्रम हुए हैं। कई नेता विपरीत परिस्थितियों में भी अपने मनोबल को साध कर खड़े हैं। अरविंद केजरीवाल ने जेल से बाहर आते ही माहौल को बिल्कुल बदल दिया। केजरीवाल से दिल्ली में उनके समर्थक बड़े चमत्कार की उम्मीद कर रहे हैं। देश का चुनावी मिजाज इस बार पहले से बिल्कुल जुदा है। चुनावों के बीच बड़े-बड़े घटनाक्रम हुए हैं। कई नेता विपरीत परिस्थितियों में भी अपने मनोबल को साध कर खड़े हैं। अरविंद केजरीवाल ने जेल से बाहर आते ही माहौल बदल दिया। केजरीवाल से दिल्ली में उनके समर्थक बड़े चमत्कार की इस बार उम्मीद कर रहे हैं। दिल्ली में सात लोकसभा सीटें हैं, अच्छी फाइट देखने को मिल रही है। केजरीवाल अपने बयानों से बीजेपी छत्रपों के बीच में इनसिक्योरिटी की एक कंट्रोवर्सी क्रिएट करने में कामयाब हुए हैं। pmmodi का वारिस अमित शाह को बताने लगे हैं और यह भी कह रहे हैं कि केंद्र में बीजेपी आई तो यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ को भी हटा दिया जाएगा।
और केजरीवाल के इन तीरों के बाद सामने आकर अमित शाह को बार बार सफाई देनी पड़ रही है। उनके नेता पिचहत्तर साल की उम्र पार करने के बाद भी मोदी ही होंगे और दो हज़ार उनतीस के चुनाव में भी ये कह रहे हैं अमित शाह। कुल मिलाकर देखा जाए तो चुनाव परिणाम अब जो भी आए, पांच चरणों में दो ही चेहरे आमने सामने पूरी तरह नजर आ रहे हैं, पीएम नरेंद्र मोदी और कांग्रेस नेता राहुल गांधी। जनादेश किसके चेहरे पर आएगा, बड़ा रोमांचक होगा ये देखना, ये जानना, नई दिशा देने वाला होगा, सियासत के नए पहलू का सूत्रधार होगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।